श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, जिस घर में कष्ट आने वाला होता है, विपदा आने वाली होती है तो उसका संकेत पहले ही मिल जाता है। अगर आपके घर में भी गंगा की चरी में रखा हुआ जल सूख गया है, वो बाहर निकालते समय खाली निकलती है तो समझ जाइए आपके घर में भी कष्ट आने वाला है, धन की कमी होने वाली है। तुलसी का पौधा अगर सूख गया है, घर में रखी भगवान की प्रतिमाओं की लालिमा चली गई है तो ये विपदा के अशुभ संकेत हैं। इससे बचने के लिए आपको गंगा की चरी में जल भरकर वापस रखना होगा। कुआं, बावड़ी, नल या गंगा जल आप वापस भरकर रख सकते हैं। अगर आप ऐसा करते हैं तो विपदा आने से पहले ही टल जाएगी और धन की कमी भी नहीं होगी। जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे इस चैनल को घंटे आइकन के साथ जरूर से सब्सक्राइब करें। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।